नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति गुलामी की मानसिकता से देश को बाहर निकालकर टैलेंट को, इनोवेशन को निखारने का प्रयास है। अब देखिए, देश में क्या स्थिति बनाकर रख दी गई थी। अंग्रेजी भाषा के ज्ञान को इंटेलिजेंस का पैमाना मान लिया गया था, जबकि भाषा तो सिर्फ संवाद का, कम्युनिकेशन का एक माध्यम पर है। लेकिन इतने दशकों तक भाषा एक ऐसी रुकावट बन गई थी जिसने देश के गांवों में, गरीब परिवारों में प्रतिका, प्रतिभा जो थी, जो प्रतिभा का भंडार था, उसका लाभ देश को नहीं मिल पाया। न जाने कितने ही प्रतिभाशाली बच्चे देशवासी सिर्फ इसलिए डॉक्टर इंजीनियर नहीं बन पाए क्योंकि उनको जो भाषा समझ आती थी उसमें उनको पढ़ाई का अवसर नहीं मिला। अब ये स्थिति बदली जा रही है। भारतीय भाषाओं में भी साइंस, टेक्नोलॉजी, मेडिकल, इस पढ़ाई के विकल्प अब विद्यार्थियों को मिलना शुरू हो गया। ગરીબ માં પણ છોકરાને અંગ્રેજી શાળામાં ન ભણાવી શકી હોય તો પણ દીકરા દીકરીને ડોક્ટર બનાવવાનું સપનું જોઈ શકે છે અને એની માની ભાષામાં એ બાળક ડોક્ટર પણ બની શકે. એ દિશામાં આપણે કામ કરીએ છીએ જેથી ગરીબના ઘરમાં પણ ડોક્ટર તૈયાર થાય. गुजराती सहित अनेक भारतीय भाषाओं में पाठ्यक्रम बनाने के लिए प्रयास चल रहे हैं। ये विकसित भारत के लिए सबके प्रयास का समय है। देश में ऐसा कोई नहीं होना चाहिए जो किसी भी कारण से छूट जाए। यदि नई National Education Policy की स्पिरिट है और इसी स्पिरिट को आगे बढ़ाना है। साथियों, शिक्षा पुरातन काल से ही भारत के विकास की धुरी रही है। हम स्वभाव से ही नॉलेज के, ज्ञान के समर्थक रहे हैं और इसलिए हमारे पूर्वजों ने ज्ञान विज्ञान में पहचान बनाई। सैकड़ों वर्ष पहले दुनिया की सर्वश्रेष्ठ यूनिवर्सिटीज बनाई, विशालतम लाइब्रेरी स्थापित की। हालांकि फिर एक दौर आया जब आक्रांताओं ने भारत की संपदा को तबाह करने का अभियान छेड़ा, लेकिन शिक्षा को उस विषय में भारत ने अपने मजबूत इरादों को न छोड़ा, मजबूत आग्रह को कभी नहीं छोड़ा। जुल्म सहे लेकिन शिक्षा का रास्ता नहीं छोड़ा। यही कारण है आज भी ज्ञान विज्ञान की दुनिया में, इनोवेशन में हमारी अलग पहचान है। आजादी के अमृत काल में अपनी प्राचीन प्रतिष्ठा को वापस लाने का अवसर है।
भारत के पास दुनिया की श्रेष्ठ नॉलेज इकोनॉमी बनने का भरपूर सामर्थ्य पड़ा है, अवसर भी इंतजार कर रहे हैं। 21वीं सदी में साइंस से जुड़ी, टेक्नोलॉजी से जुड़े अधिकांश इनोवेशन, अधिकांश इन्वेंशन भारत में ही होंगे। और मैं जब कहता हूं उसका कारण मेरा मेरे देश के नौजवानों पर, मेरे देश के नौजवानों के टैलेंट पर मेरा भरोसा है, इसलिए ये कहने का मैं साहस कर रहा हूं। इसमें भी Gujarat के पास बहुत बड़ा अवसर है। अभी तक Gujarat की पहचान क्या थी? हम व्यापारी, कारोबारी, एक जगह से माल लेते थे, दूसरी जगह पे बेचते थे और बीच में दलाली से जो मिलता था उसमें से बाहर निकल के Gujarat धीरे धीरे मैन्युफैक्चरिंग के क्षेत्र में अपना नाम कमाने लगा। और अब 21वीं सदी में Gujarat देश के नॉलेज हब के रूप में, इनोवेशन हब के रूप में विकसित हो रहा है। मुझे विश्वास है कि Gujarat सरकार का mission of excel, Mission Schools of Excellence इसी स्पिरिट को बुलंद करेगा। साथियों, मुझे इस अत्यंत महत्वपूर्ण कार्यक्रम में आज आने का मौका मिला। अभी एक घंटे पहले मैं देश की रक्षा शक्ति जुड़ा था। घंटे भर के बाद देश की, Gujarat की ज्ञान शक्ति के इस कार्यक्रम में जुड़ने का अवसर मिला है। और यहां से अभी जा रहा हूं जूनागढ़, फिर राजकोट, वहां समृद्धि के क्षेत्र को छूने का मुझे प्रयास करने का अवसर मिलेगा। साथियों, एक बार फिर मैं Gujarat के विद्या जगत को, Gujarat की भावी पीढ़ी को, उनके माता-पिता को आज इस महत्वपूर्ण अवसर पर, ये महत्वपूर्ण अवसर है साथियों, इसके लिए अनेक अनेक शुभकामनाएं देता हूं। भूपेंद्र भाई और उनकी टीम को हृदय से बहुत बहुत बधाई देता हूं। धन्यवाद।